काम किया था।
राजधानी भोपाल में डेंगू का कहर जारी है। सितंबर में डेंगू के 127 मरीज मिले। 24 घंटे में चिकनगुनिया के भी तीन मरीजों की पुष्टि हुई है। बता दें भोपाल में अब तक डेंगू के 341 मरीज सामने आ चुके हैं। तो लगातार डेंगू मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। भोपाल में डेंगू का कहर जारी है। सितंबर में डेंगू के 127 मरीज सामने आए हैं। अगर बात की जाए चिकनगुनिया की तो देखिए 24 घंटे में चिकनगुनिया के तीन मरीजों की पुष्टि हुई है। भोपाल में अब तक 341 मरीज मिल चुके हैं। अतुल हमारे साथ जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। अतुल, भोपाल में डेंगू का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है। बताया ये जा रहा है चूंकि मौसम बदल रहा है, मौसम में तब्दीली हो रही है, जिसका खासा असर इस तरीके से अब देखने को मिल रहा है। चिकनगुनिया के मामले भी लगातार बढ़ रहे हैं। क्या कदम उठाए जा रहे हैं प्रशासन की ओर से, स्वास्थ्य महकमे की ओर से?
देखिए, स्वास्थ्य अमला और नगर निगम तो कई दावे कर रहा है, लेकिन जमीनी स्तर पर अगर हम देखें तो लगातार राजधानी भोपाल में डेंगू के मरीज बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। अंजलि, पिछले 24 घंटे की अगर मैं जिक्र करूं तो छह नए मरीज डेंगू के सामने निकल के आए हैं। ये बड़ी संख्या राजधानी भोपाल के हिसाब से मानी जा रही है। इसके अलावा अगर हम सितंबर महीने में देखें तो सितंबर महीने में 127 एक बड़ा आंकड़ा है साल भर में, यानी कि अभी तक जनवरी से अभी तक अगर हम देखें तो 300 से ऊपर मरीज डेंगू के सामने निकल के आए।
हम्म।
इसी प्रकार चिकनगुनिया के भी लगातार मरीज बढ़ रहे हैं। पिछले 24 घंटे में तीन और सितंबर में अट्ठावन के लगभग मरीज सामने दिखाई दे रहे हैं। देखिए, जिस तरीके से स्वास्थ्य अमला ये दावा कर रहा है कि राजधानी भोपाल के अंदर दवाई को छिड़काव किया जा रहा है, जहाँ पे भी पानी भरा हो रहा है वहाँ पे पानी में दवाई छिड़कने के साथ साथ उसको साफ कराया जा रहा है, जुर्माना लगाया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर हम देखें तो नए भोपाल के हालत बद से बदतर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। न केवल नए भोपाल, अंजलि, भोपाल के आसपास का जो क्षेत्र है, यानी कि पुराने भोपाल की मैं बात करूं, बैरागढ़ की बात करूं या कोलार क्षेत्र की बात करूं, ये तमाम वो क्षेत्र है जहां पे डेंगू लगातार पैर पसारता हुआ दिखाई दे रहा है।
हम्म। हम्म।
अस्पतालों में रोजाना बड़ी संख्या में डेंगू के लक्षण के मरीज पहुंच रहे हैं। हालत यह है कि जो सरकारी आंकड़े जारी हो रहे हैं उसके इतर अगर हम देखें तो कई गुना ज्यादा मरीज डेंगू के लक्षण वाले मरीज सामने दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब ये साफ है कि जिस तरीके से दावा किया जा रहा था कि डेंगू के ऊपर कंट्रोल किया जाएगा या चिकनगुनिया के ऊपर कंट्रोल किया जाएगा, लेकिन अभी तक ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। स्वास्थ्य अमले की तरफ के अगर इसके, इसके तरह अगर हम बात करें, तमाम वो लोग जो सीधे तौर पर अगर हम देखें कि जो छिड़काव किया जाने की बात कर रही है, लेकिन अगर जो हॉस्पिटल से मरीज एडमिट है उनके परिजनों से अगर हम पूछें तो वो क्षेत्र जो डेंजर जोन में तब्दील हो जाता है, जहाँ से डेंगू के मरीज मिलते हैं, लेकिन उन क्षेत्रों में भी दवाओं का छिड़काव नहीं हो रहा, क्योंकि डेंगू का डेंगू का लावा उस क्षेत्र में मिला है। ऐसे में वहाँ पे संक्रमण और भी फैलने की स्थिति बनती है। लेकिन कई ऐसे मरीज हमारे संपर्क में आए जिन्होंने स्पष्ट तौर पर यह कहा कि अभी तक उनके घर में या घर के आसपास कहीं पे भी दवाई के छिड़काव नहीं किया गया है, डेंगू के लावे का नष्ट नहीं किया गया है। यानी ऐसे में एक बार हम फिर से कह सकते हैं कि तमाम जिला प्रशासन, स्वास्थ्य अमला, नगर निगम की टीम डेंगू को फैलने के लिए ये कहीं ना कहीं जिम्मेदार मान सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से फैल रहा है डेंगू, उससे ये स्पष्ट है कि आने वाले दिनों में और भी स्थिति भयावह हो सकती है। क्योंकि देखिए मौसम बदल रहा है, चलिए बारिश का सीजन चल रहा है, बारिश के बाद ठंड, क्योंकि ठंड में भी डेंगू के लगातार हम देखते हैं कि मरीज बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। यानी आने वाले कुछ महीने राजधानी भोपाल के लिए डेंगू के और चिकनगुनिया के हिसाब से और भी खतरनाक हो सकते हैं।
हम्म।
हालांकि इसके अलावा अगर हम देखें तो देखिए मलेरिया भी लगातार पैर पसार रहा है। इसके अलावा क्योंकि फॉग ये तमाम जो चीज़ें होती हैं उससे इन बीमारियों को रोका जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं ज़मीनी स्तर पर अगर हम देखें तो टीम जो गठित करने की बात की गई थी, दावा तो ये भी किया गया था कि हर वार्ड में टीम भेजी जा रही है, लेकिन वो टीम ज़मीनी स्तर पर ना दिखते हुए केवल कागजी स्तर पर दिखते हुए दिखाई दे रही, जो एक बड़ा प्रश्न चिन्ह तमाम विभागों के ऊपर लगाते हुए दिखाई दे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, यानी कि कहा जाए कि लापरवाही जो है हर ओर से होती हुई दिखाई दे रही है, जिसका खामियाजा जनता को भुगतना पड़ रहा है। डेंगू के मरीजों की संख्या बढ़ रही है, चिकनगुनिया के मामले सामने आ रहे हैं और अब तो आपने बताया तो कि मलेरिया के मरीज भी सामने आ रहे हैं। बहरहाल अब ये देखना होगा कि अब क्या इसका असर, चूंकि जो दावे किए जाते हैं क्या आने वाले समय में उस पर किसी तरीके का एक्शन लिया जाता है कि उन पर अभी तक अमल नहीं किया गया है। हालांकि देखना होगा क्या ये कंट्रोल में हो पाता है। डेंगू जिस तरीके से बढ़ रहा है, चिकनगुनिया के जो जिस तरीके से मामले सामने आ पाते हैं, अब क्या उनको आगे आने वाले समय में कंट्रोल किया जाएगा। बहरहाल अब बने रहिए अतुल, आगे भी अपडेट आपसे एक और खबर पढ़ लेते हैं। देखिए अब बिजली कटौती की बात कर लेते हैं। भोपाल में बिजली।